लो दोस्तो आपका स्वागत है सुषेन लवनर्वे दोस्तो जेती सचिवालन के लिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं लाया हूं जो मैंतेमेटिक्स से रिलेटेड है दोस्तो यह इक्जाम के लिए बहुत बेनिफिस्टेल होगा दोस्तो अलगेवरा से इस तरह कोश् यह भी यह important है, graduate level का exam में, तो कुछ fact math का algebra में बताने की pozitia हूँ, वो काफी important है, आपको यह याद रखने चाहिए, इसमें calculation करना ही नहीं है, आप यह सिर्फ fact याद रखिएगा, आपको question आपको answer मिल जाएगा, चलिए देखके, some important, some important, some important fact, facts question, some important fact question, for algebra, algebra, algebra advanced math से बिलोग करता है, काफी important है, इसका वेड़े बहुत जादा, last year, दो से इन question, इससे पुछा गया है, 2016 के सची वाले exam में, तो यह basic चीज है, अगर यह आपको याद रहा रहा रहा, तो डेफिनिटली आप exam में अच्छा करोगे, इससे related question आपको देखने को मिला था, चलिए देखते हैं, बहुत easy way में, सिर्फ आपको याद रखना है, और कुछ नहीं करना है, इसमें calculation exam में करना ही नहीं है, यह fact को आप याद रखना है, आपको याद रखना है, ठीक है, यह आपको question के phone में दिया हुआ रहेगा, आप 2, इसका answer लिकालना है, इसका answer क्या हो जाएगा 2, एक तब as gives answer होगा 2, आपको इसमें कोई काम नहीं करना है, सिर्फ 2 answer लगा देना है, यह आपका answer हो जाएगा, चलिए आगे देखते हैं, x plus 1 by x equal to 3 दिया हुआ रहेगा, अगर आपको पूछ ले, x square plus 1 by x square दर क्या होता है, तो आपको saver answer लगा देना है, यह as gives होगा, इसमें कोई changes नहीं आएगे, fix, यह आपका answer होता है, चीक है, x plus 1 by x equal to 5 रहेगा, अगर आपको पूछे, x square 1 by x square, तो equal to में क्या हो जाएगा, जहाँ पर 23 होगा, क्या होगा, 23 इसका answer हो जाएगा, चीक है, 23 होगा, आप चीक होगा, आपको देखते हैं, यहाँ पर, x plus 1 by x equal to 5 रहेगा होगा है, चीक है, आपको पूछ ले, कि x cube plus 1 by x cube क्या होता है, तो इसका fix होगा, 110, क्या होगा, 110 होगा, जिक है, आप चीक ले देखते हैं, x plus 1 by x equal to 4 रहेगा होगा है, जिक है, और पूछेगा हमको, x cube plus 1 by x cube क्या होता है, तो यह क्या होता है, 52 होता है, जिक है, यहीं पूछेगा आपको, 52 आंचर होगा ठीक है X plus 1 by X equal to 3 दिया हुआ है हमको पूछ ले X cube plus 1 by X cube equal to क्या होता है तो ये 18 होगा क्या होगा 18 होगा ये fact है इत्तम इप्जाम में पूछे क्या है अब X minus 1 by X equal to 3 दिया हुआ है ठीक है और हमको question में पूछ रहा है X cube minus 1 by X cube equal to क्या होता है ये आपको दिया हुआ नहीं रहेगा ठीक है 36 आपको दिया हुआ नहीं रहेगा याँपर 18 दिया हुआ नहीं रहेगा लेकिन ये आंसर ये होगा इसकाम में आपको याद रखना इसमें calculation करना ही नहीं है ये fixed pattern के होते हैं याद रखना पड़ता है इसमें अगर calculation आपकर रहे हो तो कहीं नहीं मैंस में आप कमजोर हो मैंस में ज्यादा practice नहीं कर पा रहे हो ठीक है याँज के आंसर होगा आप इस देखते है X plus 1 by X equal to root 3 question दिया हुआ है और हमको find out करना है X cube plus 1 by X cube यह लिकालना है इसका आंसर क्या हो जाएगा 0 क्या होगा इसका आंसर 0 होगा ठीक है चले देखते 9 numbers X minus 1 by X दिया हुआ है equal to root 3 दिया हुआ है ठीक है अब हमको question जो पूछ रहा है X cube minus 1 by X cube पूछ रहा है ठीक है तो इसका आंसर सीदे क्या हो जाएगा 6 root 3 क्या होगा 6 root 3 पहुत important यह question यह question खास करके यह और यह question पहुत ज़्यादा important तो यह देखते है 10 number X minus 1 by X X minus 1 by X equal to 5 दिया हुआ है ठीक है तो X cube minus 1 by X cube equal to क्या होता है 140 होता है क्या होता है यह activities होगा आपको आपको बहुत सारे question की तरह से आपको मिलेंगे देखनी के लिए ठीक है यह आंतर हो जाएगा ठीक है अब 11 number देखी X minus 1 by X equal to 4 दिया हुआ रहेगा और आपको पूछेगा X cube minus 1 by X cube तो क्या हो जाएगा 76 इसका आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा 76 इसका आंसर हो जाएगा चीक है तो यह काफी important है यह सची सची वाले के लिए है और जितने भी धारखन में यह सची दोवारा exam conduct कीप करें जाता है उसके लिए काफी beneficial है आप previous यह question उठाओ आपको जारखन पुलिस के लिए काफी important है क्योंकि जारखन पुलिस में इस तरह के माइज एक जोग पूछे जाते हैं और सची वाले में तो पूछे ही जाते हैं तुपास सिपाई में के लिए important हो सकता है तो आप इसमें बने रहें और इसको आप रट ले याद कर ले आपको question देखने को मिलेगा ठीके आप इसके इसके स्वाड ले भी सकते हैं ठीके तो चलिए बने रहें और सब्सक्राइब करें लाइक करें आपको अगर यह video पसंद आए तो चलिए ठाइंक्यों